अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोग के लिए ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी ये लड्डू की रेसिपी लेके आई हूँ। इस लड्डू में हमने ना काजू का यूज़ किया है, ना ही बादाम और ना ही चीनी। तो बहुत ही सिंपल रेसिपी होने वाली है और बहुत ही हेल्दी रेसिपी है ये। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा। तो चलिए फिर इस शानदार सी लड्डू को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इस लड्डू को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक पैन को गर्म करने के लिए रख दिया है। तो इसमें हम ये एक कप मूंगफली डाल देंगे और मूंगफली को हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। तो फ्लेम को हम लो टू मीडियम पे रखेंगे और चार से पाँच मिनट के लिए हम बादाम को रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारे ये बादाम अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए बादाम के छिलके आसानी से निकल जा रहे हैं। तो इसका मतलब है कि हमारे बादाम अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो इसे हम निकाल लेंगे और इसे हम ठंडा कर लेंगे और इसे हम एक किसी किचन टॉवल पे या फिर किसी कॉटन कपड़े पे निकाल लेंगे और इस तरह से हम हल्का इसे रब करेंगे तो बादाम के छिलके आसानी से निकल जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए बादाम के छिलके आसानी से निकल चुके हैं और जो भी बादाम के छिलके रह गए हैं वो आप हाथ से हल्का हल्का रब करेंगे तो वो आसानी से निकल जाएंगे। तो इस तरह से हम किसी छन्नी से इसे हम छान लेंगे और बादाम को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे बादाम को निकाल लिया है। तो अभी हम बादाम को साइड पे रख देते हैं। तो अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पे हम सेम पैन में एक कप सफ़ेद तिल डाल देंगे और तिल को भी हमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। तो बस तीन से चार मिनट के लिए इसे हम लगातार चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी ये तिल भी हल्का लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इसे हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसे भी हम अभी साइड पे रख देते हैं। और फिर हम सेम पैन में हम वन फोर्थ कप डेसिकेटेड coconut डाल देंगे, यानी कि नारियल का बुरादा, और इसे भी हम हल्का लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्लेम को हम लो टू मीडियम पे रखेंगे और इसे हम लगातार चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे ये हमारे नारियल का बुरादा भी हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे भी हम साइड में रख देते हैं। अब इसी पैन में हम वन फोर्थ कप oats डाल लेंगे और oats को भी हमें हल्का सा भून लेना है। बस दो से तीन मिनट के लिए इसे हमें भूनेंगे। तो ये हमारे oats भी अच्छे से भून चुके हैं। तो इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सचर जार ले लिया है। इसमें हम ये रोस्ट किया हुआ मूंगफली डाल देंगे और मूंगफली को हम हल्का दरदरा पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे हल्का दरदरा पीस लिया है। इसे हम एक बॉल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इसी ब्लेंडिंग जार में हम ये तिल और oats भी हम डाल देंगे जो हमने रोस्ट करके रखा था, और इसे भी हम हल्का दरदरा पीस लेंगे। तो इसे भी मैंने हल्का दरदरा पीस लिया है और इसे भी हम उसी बॉल में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसमें हम रोस्ट किया हुआ नारियल का बुरादा डाल देंगे। तो अब ये इसे हम साइड में रख देते हैं। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो यहाँ पे मैंने पैन को गर्म करने के लिए रख दिया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे वन फोर्थ कप पानी और इसी में हम एक कप गुड़ डाल देंगे और अच्छे से इसे हम मिला लेंगे और गुड़ को हमें अच्छे से घुलने तक पका लेना है। बस चार से पाँच मिनट तक इसे हम अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए गुड़ में अच्छा सा उबाल आ चुका है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। ये हमारी चाशनी तैयार है। इसे अब हम डायरेक्ट बॉल में ट्रांसफ़र कर देंगे।
तो अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो अभी ये गर्म है तो इसे हम स्पैचुला से अच्छे से मिला लेंगे। तो अब यहाँ पे हल्का ठंडा हो चुका है तो अब इसे मैं हाथ से मिला लूँगी और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम हाथ को वॉश कर लेंगे और हाथों में हल्का सा हम तेल लगा लेंगे। अब थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे। आपको जितना आप छोटा या बड़ा लड्डू बनाना है, आप उसके हिसाब से मिक्सचर ले और इस तरह से आप लड्डू बना लें। तो इसी तरह से हम सारे लड्डू तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे लड्डू तैयार कर लिए हैं। तो आज की हमारी ये बहुत ही सिंपल और बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी लड्डू तैयार है। देखा आपने कितना आसान है इसे बनाना। ना इसमें हमने काजू डाला है, ना ही बादाम और ना ही चीनी, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी लड्डू है। तो इस विंटर आप इस लड्डू को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपको आज की ये लड्डू की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।